हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, CTET का एग्जाम कल आया और एग्जाम आने के बाद सभी बच्चों के अलग-अलग क्वेश्चन, कमेंट और मैसेज और कॉल आने लगे। किसी के नंबर कम हुए, किसी के ज़्यादा हुए, किसी ने अपने रिजल्ट के बारे में पूछा कि मैं पास हूँ या फिर मैं फेल हूँ। कोई डॉक्यूमेंट्स और डीएमसी की बात कर रहा है, कोई रिजल्ट के रिवाइज की बात कर रहा है, तो किसी को अपना आंसर की के हिसाब से रिजल्ट मिल नहीं पाया। पहले तो आज इन सभी डाउट्स को हम डिस्कस करेंगे कि बच्चों के क्या-क्या डाउट हैं। न जाने कितने बच्चे अभी भी अपने रिजल्ट को लेकर के संतुष्ट नहीं हैं। काफी लंबे समय के इंतजार के बाद CTET 2018 में आया था, बड़ी मुश्किल से एग्जाम हुआ। एग्जाम होने के बाद जो आंसर की आई उसने बहुत से बच्चों के होश उड़ा दिए, क्योंकि जो आंसर ठीक होने चाहिए थे क्वेश्चन के वो ठीक आंसर की में नहीं मिले। फिर बच्चों को चैलेंज करने का मौका दिया गया तो किसी से 5000, किसी ने 4000, किसी ने 8000 रुपए लगाए और बाद में अब जब रिजल्ट आया तो बहुत से बच्चे अब भी सेटिस्फाई नहीं हैं। आप लोगों के दिमाग में क्या डाउट चल रहा है, अगर आपको अपने डाउट का आंसर चाहिए तो आप कमेंट करेंगे। बाकी हम कोशिश करेंगे कि जो कॉमन डाउट है सभी बच्चों के उन सभी को आज डिस्कस हम कर लेंगे। बच्चों के नंबर बढ़ाए गए या नहीं बढ़ाए गए, आंसर की रिवाइज हुई या नहीं हुई, कितने प्रतिशत रिजल्ट आया है, मार्कशीट आएगी या कहां से लेनी पड़ेगी, CTET पास होने वालों के लिए कौन सी वैकेंसी आएगी अब, और जिनका पास नहीं हुआ उन्हें अब क्या करना चाहिए, और इसी टाइप के कई सारे डाउट हैं जिनको हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। पहले तो जिनका पास हुआ है, जिनका CTET पास हो गया है, उन्हें बधाई और भविष्य के लिए शुभकामनाएं। जिनका नहीं हुआ है क्या वजह है उसको भी जानेंगे और हौसला छोड़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से CTET का रिजल्ट आया है फटाफट तरीके से, उस तरीके से ये तय है कि ज्यादा लंबे समय नहीं वेट करना पड़ेगा दोबारा CTET के नोटिफिकेशन के लिए। अगर इन लोगों को 2019 में ज्यादा लेट लेना होता तो शायद अभी रिजल्ट में थोड़ा टाइम और लगना था, बट इस हिसाब से जो जल्दबाजी चल रही है वो आप लोगों के लिए अच्छे संकेत हैं। आइए एक बार थोड़े से पहलुओं को देखते हैं, उसके बाद आप लोगों के डाउट लेंगे। ये कुछ न्यूज़पेपर्स की झलकियां हैं जिसमें सीबीएसई ने शुक्रवार को परीक्षा के रिकॉर्ड 25 दिन के बाद CTET का रिजल्ट डिक्लेयर किया। CTET की वेबसाइट पे रिजल्ट है, आप सभी जानते हैं। CTET परीक्षा में प्राइमरी स्कूल कक्षा 1 से 5 के 78,273 बच्चे उत्तीर्ण हुए हैं। इस श्रेणी में करीब पौने ग्यारह लाख लोगों ने परीक्षा दी थी। वहीं परीक्षाओं के कक्षाओं के शिक्षकों की जो आपका TGT वाला है उनके लिए भी इन्होंने कहा है। अच्छा, इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले जो बच्चे हैं उन्होंने ये कहा है कि CTET का जो रिजल्ट का बेस बनाया है वो इन्होंने कहा कि जो prt के अंदर हैं, prt में लगभग 17% का रिजल्ट रहा है और TGT के अंदर जो रिजल्ट रहा आप लोगों का वो आपका 15% रहा है। पहले तो रिजल्ट के परसेंट की बात है, इसमें prt में पहली पहली क्लास से लेकर के फिफ्थ यानी फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए 17% और सिक्स टू एट के लिए जो TGT वाला होता है, लेवल दो होता है, उसमें इन्होंने कहा कि 15% रिजल्ट हमने डिक्लेयर किया है। इस परीक्षा की आंसर की 27 दिसंबर को जारी की गई थी। नियम के अनुसार इस परीक्षा के उत्तीर्ण करने के लिए 60% मार्क्स चाहिए जर्नल के लिए और एससी, बीसी और एसटी के लिए, एससी, ओबीसी और एसटी के लिए जो है वो 55% की कंडीशन थी। CTET के रिजल्ट को लेकर के जो अब बच्चों के माइंड में सवाल हैं उनके बारे में हम एक बार बात कर लेते हैं कि क्या-क्या बच्चे इस बात के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि काफी सारे बच्चे हैं आज भी संतुष्ट नहीं है इस रिजल्ट को लेकर के। तो बच्चों के नंबर बढ़ाए गए या नहीं बढ़ाए गए, ये सबसे बड़ा हाईलाइटेड क्वेश्चन है। मेरे हिसाब से हर यूट्यूब चैनल के ऊपर, हर वीडियो के ऊपर बच्चे इस क्वेश्चन को बोल रहे हैं, पूछ रहे हैं, बता भी रहे हैं। अब यहां मामला यह है कि कई सारे बच्चों ने यह कहा है कि हमारे नंबर बढ़े हैं, हमारे नंबर बढ़ाए गए हैं, यानी हमारे नंबर ज्यादा हुए हैं। अगर किसी बच्चे के 85 थे तो किसी ने कहा मेरे चार बढ़े हैं, किसी ने पांच, किसी ने सात और एक दो बच्चों के द्वारा आठ आठ नंबर का दावा किया गया। लेकिन उसके उल्टे कुछ बच्चों ने यह कहा है कि हमारे नंबर कम हुए हैं, यानी हमारे नंबर घटे हैं। किससे घटे हैं? जो बोर्ड ने आंसर की डाली थी 27 दिसंबर को, उसके अकॉर्डिंग अगर किसी बच्चे के 92 बन रहे थे तो आज वो कुछ कह रहे हैं कि हमारे 87 बन रहे हैं, 88 बन रहे हैं या फिर 86 बन रहे हैं। ये दोनों ही चीजें यहाँ पर हैं। तो इसका मतलब ये है कि इंटरनल वे से कुछ ना कुछ तो आंसर की में चेंज किया गया है। जो आंसर की 27 दिसंबर को डाली गई थी उस आंसर की के हिसाब से तो रिजल्ट नहीं लगता है, क्योंकि अगर एक दो बच्चे का कमेंट होता तो हम सोच रहे थे कि फेक है, ये वैसे बकवास कर रहे हैं, इनको सिर्फ करना ही ये होता है दो चार बच्चों को, क्योंकि कोई चैनल वाले हैं, कोई कुछ है, एक दूसरे का वो करते रहते हैं, वो तो अलग चीज थी। लेकिन ये कॉमन ट्रेंड है, कई सारे बच्चों ने बढ़े बताए हैं तो कुछ बच्चों ने कम बताए हैं। और अगर आंसर की रिवाइज होती है तो दोनों ही चीजें आपको मिलती हैं। क्यों? क्योंकि जो क्वेश्चन पहले गलत थे आंसर की में, उनके नंबर तो कटेंगे ही कटेंगे। तो उसके उसके हिसाब से अगर किसी बच्चे का बड़ा है तो ऑटोमेटिकली किसी का ठीक गलत भी हुआ होगा तो कम भी होगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन नंबर एक का अगर यहाँ आंसर सी दिया गया था और होना चाहिए बी, तो जिन बच्चों को सी में फायदा था उनके नंबर ऑटोमेटिकली यहाँ कम होंगे और जिनको बी फायदा होना है उनके यहाँ बढ़ेंगे। ये दोनों ही स्थितियां आपको देखने को मिलेंगी। दूसरा मामला है आंसर की रिवाइज हुई या नहीं हुई। बिल्कुल हुई है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि जब तक जब बच्चे ये कह रहे हैं कि आंसर की के हिसाब से कम और ज्यादा हुए हैं तो इसका मतलब कुछ न कुछ तो रिवाइज हुआ है। ये बोर्ड की तरफ से हालांकि इसका कोई अलग से नहीं दिया गया प्रमाण, शायद एक दो दिन में इसका कुछ आएगा भी, उसके बारे में बच्चे वो करेंगे।
तीसरा है कितने प्रतिशत रिजल्ट आया, ये मैं पहले भी आपको बता रहा था कि रिजल्ट जो रहा है वो पीआर का 17% रहा है और TGT वालों के लिए जो वो 15% रहा है। उसके बाद मार्कशीट आएगी नहीं आएगी, दोस्तों अब की बार बोर्ड ने पहली बार डीजी लॉकर का प्लान बनाया है और डीजी लॉकर के प्लान के अकॉर्डिंग आपके रिजल्ट की श्योरिटी भी होगी और आपके प्रूफ भी उसके अंदर मिलेंगे। तो इसलिए डीजी लॉकर के ऊपर अकाउंट आप लोग बना रहे हैं। कल ही मैंने एक डीजी लॉकर की वीडियो डाली थी और एक और मैं उसको रिवाइज करके एक दो दिन में डालने वाला हूं, वो आप उसमें देख सकते हैं क्योंकि उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा, उसको डिटेल में बताना पड़ता था। CTET पास होने वालों के लिए कौन सी वैकेंसी, दोस्तों CTET के ऊपर जितने भी टीचिंग लाइन है सेंटर में CTET के ऊपर ही है, क्योंकि 2018 में वैकेंसी आई उनको फिनिश करने की तैयारी लगभग हो चुकी है। DSSSB के ज्यादातर रिजल्ट निकल चुके हैं, KVS भी जल्दी ही अनाउंस करने वाला है, तो इसलिए 2019 के अंदर दोबारा आने की पूरे पूरे चांसेस है। DSSSB तो आ ही रहा है और आएगा भी, उसी के साथ KVS भी जून जुलाई के अंदर दोबारा हर बार आना होता है, तो 100% अब की बार भी आएगा, क्योंकि जो आंकड़े हैं वो बता रहे हैं कि जितनी वैकेंसियां जरूरत हैं उनसे कम ही अब की बार ली गई हैं, तो ऑटोमेटिकली वो भी बनेगा। एनवीएस का होगा, आर्मी स्कूल का और दूसरे teaching exam आपके इस साल में होंगे जिनका पास हुआ है। जिनका पास नहीं हुआ उन्हें क्या करना है, उनके लिए भी कोई घबराने की बात नहीं है, क्योंकि पहली बात तो यह है कि अगर नहीं हुआ है तो इसका मतलब नहीं हुआ है। अब आपको थोड़ी सी कमी अपनी कहाँ बची है उसको देखना है और उसी के साथ साथ आप लोगों को अपने आप को आने वाले दोबारा एग्जाम के लिए तैयार करना है। ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। जिस तरीके से कोर्ट की तरफ से और एजेंसियों की तरफ से बोर्ड को ये फटकार लगी थी पिछली बार भी कि आप लोगों को समय समय पर CTET लेना चाहिए, क्योंकि इसी वजह से KVS ने भी बिना सीट वालों को मौका देना पड़ा, DSSSB ने भी देना पड़ा। तो अब की बार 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 ये कहा गया था कि आप साल में दो बार लीजिए और दो बार नहीं तो एक बार तो ऑटोमेटिकली होना ही होता है। तो इसलिए दो बार के हिसाब से अगर जिस तरीके से रिजल्ट फटाफट आउट किया गया है तो दो बार के लक्षण दिख रहे हैं और दो बार के लक्षण हुए तो फिर आपका फरवरी के आसपास दोबारा बन सकता है, और अगर एक बार हुआ तो आपका मई जून से लेट फिर भी नहीं होने वाला है। ये 100% श्योरिटी है। ये पिछली बार भी हमने कहा था और उसी हिसाब से HTET हुआ, REET हुआ, MPTET हुआ, अकॉर्डिंग टू डिमांड आते ही हैं समय समय के ऊपर, तो ये 100% आपका आएगा। तैयारी अच्छी रखिए, शुरू कीजिए, जो कमी रही है उसको दूर कीजिए। जिन्होंने पैसे दे के चैलेंज किया उनका पैसा कहाँ गया? दोस्तों जिन बच्चों ने चैलेंज दे के पैसा किए हैं, ये बोर्ड ने पहले भी साफ किया था कि जिन बच्चों का ठीक निकलेगा उनका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। ये बोर्ड के पास मामला है, कोशिश की जाएगी कि अगर सभी के आंसर की को बिना उसके रिवाइज किया गया है तो फिर वो पैसा तो वापस बच्चों का आना ही है। इसके बारे में अभी बोर्ड फैसला जो भी लेगा वो सभी बच्चों के लिए कॉमन ही रहेगा, इसमें किसी का अलग कुछ।
नहीं होने वाला है। और आपको अगर कोई डाउट है किसी भी प्रकार का CTET को लेकर के, तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। आप लोगों की जानकारी भी धीरे-धीरे करके दी जाएगी। स्टडी मटेरियल के लिए जुड़े रहें। किसी भी प्रकार का स्टडी मटेरियल आप ऑर्डर कर सकते हैं। CTET के लिए जिन बच्चों को आगे तैयारी करनी है या KVS DSSSB के लिए, वो अभी भी ऑर्डर कर सकते हैं। बाई कोरियर आपके घर तक स्टडी मटेरियल पहुंचाया जाता है। काफी बच्चों के अच्छे रिजल्ट आए हैं, उन बच्चों के कमेंट की वीडियो एक दो दिन में बनाएंगे ताकि आप लोगों को भी अच्छा लगे हमारे सारे के सारे अनुभव को जान करके। और हर अपडेट के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर करते रहिए ताकि आप लोगों को।